नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mahendra Dogney, motivational speaker और Life coach. और आज का जो टॉपिक है ना वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आज मैं आपको सिखाने वाला हूं कि HOW TO EARN में 1 करोड़ जो है अपना पहला 1 करोड़ कैसे कमाए, और वो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से आपको बताने वाला हूं कि मैंने अपना पहला करोड़ कैसे कमाया था। तो हो सकता है कि उससे आपको भी लाभ मिले कि भैया यदि आपका भी ड्रीम है लाइफ में कि यार शुरू में 10,000, फिर 1 लाख और फिर सीधा 50 लाख से 1 करोड़ की जर्नी यदि आपको तय करना है तो कैसे शुरुआत करना चाहिए, मैंने कैसे किया था मैं आपको वो बताऊंगा। और उसके साथ ही साथ आपको समझ में आएगा कि अच्छा हम भी ऐसे कुछ कर सकते हैं, क्योंकि 1 करोड़ कमाना जो है वो पहला जो 1 करोड़ है उसकी खुशी ही अलग होती है और उसका मजा ही कुछ अलग होता है। तो चलिए सीखते हैं। और आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग। उससे पहले मैं बता दूं कि लास्ट टाइम मैं आपको बता रहा हूं कि 1 सितंबर से हमारी जो क्लास शुरू होने वाली है stock market के बारे में, रोज रात को 9 बजे से लेकर 10:30 बजे तक क्लास चलती है। इसके अंदर हम सारी चीजें सिखाते हैं और ये 45 डेज की क्लास होती है, मतलब 1.5 महीने तक लगातार मैं रोज रात को आपसे मिलता हूं और लाइव क्लास लेते हैं हम लोग। अब इसमें सिखाया क्या क्या जाता है, इसमें लाइव क्लास होती है stock market, cash market, option buying, option selling, price action, Fibonacci, demand supply, बहुत सारी चीजें, मतलब कोई भी चीज छूटती नहीं है। और उसके अलावा health management, mind management, emotional intelligence, meditation, बहुत सारी चीजें और भी सिखाई जाती है। अभी क्यों ज्वाइन करना है, वैसे तो रक्षाबंधन निकल चुका है, लेकिन ये ऑफर लास्ट टाइम आज के लिए और बाकी है कि आप आज ही इस कोर्स को एनरोल कर सकते हैं। वैसे ये क्लासेस 10,000 में मिलती है, लेकिन रक्षाबंधन का ऑफर, लेट ऑफर भी चल रहा है। 3,999 में आपको ये क्लासेस मिल रही है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी जाइए डिस्क्रिप्शन में और इस क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। अगले 1.5 महीने तक आप मेरे साथ stock market को पढ़ेंगे, बहुत मजा आएगा। और सिर्फ stock market नहीं पढ़ेंगे, उसके साथ साथ बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज और पढ़ेंगे। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि मैंने पहले बताता हूं कि मैंने कैसे कमाए ये 1 करोड़ रुपए, ताकि एक्चुअल में आपको समझ में आए लाइफ में कि भैया हमको कैसे करना चाहिए, कैसे प्लान करना चाहिए। मैंने कैसे प्लान किया था कि यार देखो, पहले क्या हुआ कि मैं अपनी लाइफ की छोटी सी एक बात बताता हूं कि आज से लगभग 10-12 साल पहले मेरे पास एक समोसा खाने के लिए भी पैसे नहीं थे। मतलब मैं एक साल मेरा ऐसा गुजरा है कि मैंने एक समय खाना खा के अपना दिन गुजारा है। और उस समय में मैंने बहुत सारी चीजें सीखी अपनी लाइफ में। और वही जो समय है मैं सोचता हूं, क्योंकि उस समय मैं बड़ा दुखी हुआ करता था कि यार मैं इतना, मेरे पास कुछ पैसा नहीं है, कोई मेरी मदद नहीं कर रहा है, है ना। और लेकिन जो एटीट्यूड था मेरा वो हमेशा पॉजिटिव था कि मैं कर लूंगा, मैं कर लूंगा। और उसी एटीट्यूड के साथ में, उसी पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ में, उसी अच्छे नजरिए के कारण मैं आज तक आज यहां पर पहुंच पाया। मुझे लगता है कि यदि वो नहीं होता ना, वो दिन मैंने नहीं देखे होते, तो शायद आज यहां पर मैं बिल्कुल भी नहीं आ पाता। तो मैंने कैसे कमाए, उसकी शुरुआत कैसे हुई, मैं आपको वो थोड़ा समझ, समझाता हूं, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या समझना पड़ेगा कि आपको यदि पैसा कमाना है ना, तो आपको कोई ना कोई स्किल तो आना ही चाहिए।
तो सबसे पहले क्या हुआ कि मैंने अपने अंदर एक स्किल ढूंढी कि यार मेरे अंदर कौन सी ऐसी स्किल है जिससे मैं पैसे कमा सकता हूं। अच्छा, वो शुरुआत जो है ना एकदम से नहीं होती कि आप पहले ही दिन में या पहले ही महीने में 1 करोड़ रुपए कमा ले, होती है, लेकिन वो उसकी प्लानिंग अलग होती है, उसकी मेहनत अलग होती है। मैंने स्टेप बाय स्टेप किया कि हमने पहले 25,000 सेव किए थे और उसका एफडी कराया था, मुझे याद है कितना खुश था और मैं सोच रहा था यार पच्चीस ही हजार है मेरे पास, इसकी एफडी करा दूंगा तो और रिस्की ना हो जाए, मेरे खर्चे कैसे निकलेंगे, ये सोच रहा था मैं। और तब मैं सोच रहा था कि ये 25,000 मैं करवाऊं ना करवाऊं, इस प्रकार के थॉट मेरे दिमाग में चल रहे थे, क्योंकि पहला 25,000 मैंने कमा के सेव किया था, है ना। अब देखो, अपने आप से आपको पूछना होता है कि why people will pay you. बहुत ही सिंपल सी चीज है। कई बार आप लोग क्या करते हैं कि करना बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन ये अपने आप से कभी नहीं पूछते हैं कि यार यदि आ, मैं चाह रहा हूं कि मुझे 1 करोड़ रुपए कमाना है, ठीक है, ये मेरा लक्ष्य है, आपको कोई व्यक्ति पैसा क्यों देगा? क्योंकि पैसा ऐसा थोड़ी ना कि आप प्रिंटर में प्रिंट करेंगे और आ जाएगा, ऐसा तो नहीं होगा। कोई ना कोई चीज, कोई ना कोई सर्विस, कोई ना कोई चीज आपको लोगों को देना पड़ेगा, ठीक है। आप जॉब करेंगे, बिजनेस करेंगे, कुछ भी करेंगे, आप कुछ ना कुछ लोगों को देंगे और लोग उसके एवज में आपको पैसा देते हैं। देखो, पैसा कमाया कैसे जाता है कि आप अपनी कोई स्किल को इंप्रूव करते हैं, उसे लोगों को सर्व करते हैं। यदि लोगों को लगता है कि ये स्किल उनके काम की है तो उस स्किल के बदले में कोई व्यक्ति आपको पैसा देता है। सिंपल सी चीज है। तो सबसे पहले आपको क्या समझना पड़ेगा कि you need a skill, और आपको अपने आप से पूछना पड़ेगा कि why people will pay you, क्यों लोग क्यों आपको पैसा देंगे। अभी अपने आप से पूछो तो आपको कोई जवाब नहीं मिल रहा होगा। आप सोच रहे होंगे कि हाँ यार बात तो सही है, मेरे अंदर कोई ऐसी स्किल नहीं है जिसके कारण मेरे को लोग पैसा दे, है ना। और यदि है भी तो वो बहुत कम स्किल है जिसके कारण बहुत कम पैसा मिलेगा। यदि कोई व्यक्ति सामान एक जगह से दूसरी जगह तक ढोता है तो उसको 50-60 रुपए 100 रुपए मिलता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसकी स्किल ऐसी है जो कि 4 लोग और कर सकते हैं, 10 लोग और कर सकते हैं उस काम को। तो जिस स्किल को बहुत सारे लोग कर सकते हैं ना, आपको सोसाइटी से उसके लिए बहुत कम पैसे मिलेंगे, ठीक है। सिंपल सी चीज है, जिस स्किल को बहुत सारे लोग कर सकते हैं उसके लिए सोसाइटी आपको बहुत कम पैसा देगी। लेकिन जो स्किल बहुत कम लोग कर पाते हैं और यदि आप उनके लिए वो सर्व करते हैं, उस काम को आप उनके लिए करते हैं, तो सोसाइटी आपको बहुत सारा पैसा देती है। सिंपल है, देखो बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है कि जिस स्किल के लिए बहुत सारे लोग इकट्ठा हो गए हैं, बहुत सारे लोग उस स्किल को कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको कम पैसा मिलेगा। और जो स्किल बहुत कम लोग कर पाएंगे तो वैसे उस स्किल के लिए आपको ज्यादा पैसा मिलेगा। जैसे विराट कोहली को क्यों इतना पैसा मिलता है या महेंद्र सिंह धोनी को क्यों इतना पैसा मिला, क्योंकि उनकी स्किल ऐसी है कि भैया दुनिया में कोई व्यक्ति या इंडिया में कोई व्यक्ति ऐसे छक्के चौके नहीं मार सकता या इतनी अच्छी पारी नहीं खेल सकता, है ना। या सलमान खान या शाहरुख खान को इतना पैसा क्यों मिलता है, क्योंकि उनके पीछे लोग इतना पागल है, उनकी स्किल्स को देखने के लिए इतना पागल है। तो कोई ना कोई स्किल, चाहे जॉब में भी ले लो कि जो बहुत बड़े बड़े आईआईटी से आईआईएम से पास आउट होते हैं, तो उनको क्यों इतना बड़ा बड़ा पैकेज मिलता है, क्योंकि उनके जैसे लोग, उनके जैसे समझदार या बुद्धिमानी वाले लोग कम होंगे, उन्होंने वो परीक्षा पास की, बहुत सारे लोग नहीं कर पाए। तो कोई ना कोई स्किल आपको ऐसी अपने अंदर डेवलप करना पड़ेगा जिसके कारण आपको लोग पे करें। ये सबसे पहली बात होगी, ठीक है।
अब आपको समझना होगा कि people pay according to your skill. Simple सी चीज है। देखिए, लेस डिमांडिंग स्किल जो अभी मैंने बताया, तो आपको लेस मनी मिलेगी, ये आपको हमेशा समझ के रखना है। और मोर डिमांडिंग स्किल का मतलब होता है मोर मनी। इसका मतलब आपको अपने आप को पूछने की जरूरत है या समझने की जरूरत है कि ऐसी कौन सी स्किल्स है जो मोर डिमांडिंग है और जो लेस डिमांडिंग है। तो यदि आपको ज्यादा पैसा कमाना है ना, तो लेस डिमांडिंग स्किल्स पर आपको कंट्रोल नहीं करना है, उन पर बहुत ज्यादा पॉलिश लगाने की जरूरत नहीं है। आपको मेहनत करना है उन स्किल्स पर जो कि मोर डिमांडिंग है। जैसे पहले लोग सोचा करते थे कि अरे घर पे भी बैठे कोई बैठे बैठे कोई पैसा कमा सकता है क्या, लेकिन समय के साथ अपॉर्चुनिटीज आई और उन अपॉर्चुनिटीज ने लोगों को यह दिखा दिया कि घर पर बैठे बैठे भी लोग हजारों लाखों रुपए ऑनलाइन पढ़ाकर कमा सकते हैं। ठीक है, सिंपल सी चीज है। पहले लोग ऐसे नहीं सोचते थे, लेकिन क्योंकि समय की मांग बदलती, तो हर ईरा मतलब हर 10 साल 5 साल में समय बदलता रहता है। उस 5-10 साल में क्या बदल रहा है और आप उस चीज को ग्रैब कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, ये आपको समझना पड़ेगा, ये आपको देखना पड़ेगा। तो अगली चीज समझ गए होंगे आप कि less demand skill less money मिलती है और मोर डिमांडिंग स्किल में मोर मनी मिलती है। ठीक है, अब आ जाते हैं कि इन माय केस क्या हुआ, मतलब मेरे केस में क्या हुआ, फिर मैं आपको सिखाऊंगा कि आपको क्या करना है। देखो, मेरे केस में क्या हुआ कि टीचिंग जो है मेरी स्किल थी। एक्चुअल में नाइन्थ क्लास में मैं एक बार फेल हो गया था, फिर दोबारा नाइन्थ क्लास पढ़ा, उसमें मैं पास हुआ, टेंथ क्लास में मैंने टॉप किया। जब नाइन्थ क्लास में दोबारा पढ़ने के लिए गया तो मैंने एक इंग्लिश स्पोकन क्लासेस को ज्वाइन किया। वहां पर मैंने 3-4 महीने में अच्छी अंग्रेजी बोलना सीखा और साथ ही साथ अपने कम्युनिकेशन स्किल्स को अच्छा बनाया। मैं अच्छा लगता था लोगों को, जब मैं बोलता था तो उनको अच्छा लगता था, सुनने में मेरी आवाज उनको अच्छी लगती थी। अब क्या हुआ कि मेरे जो गुरु थे, जो मेरे टीचर थे, उन्होंने मुझे टीचिंग का काम दे दिया कि चलो इनको टेंस बनवाओ, इनको सेंटेंस बनवाओ, इनको वॉइस पर पढ़ा दो, इनको प्रीपोजिशन पढ़ा दो। मतलब मैं नाइन्थ से ही टीचिंग भी थोड़ी थोड़ी करने लगा था, मतलब प्रॉपर क्लास नहीं लेता था, लेकिन हाँ थोड़ी थोड़ी टीचिंग करने लगा था। टेंथ में आते आते मैं प्रॉपर क्लासेस लेने लगा कि जब सर नहीं आए तो मैंने क्लास ले लिया, कोई नया बैच शुरू हुआ है तो मैंने क्लास ले ली, बीच में मैंने क्लास ले ली, इस प्रकार से। और इलेवंथ ट्वेल्थ में तो मैंने प्रॉपर मैथ्स की, रीजनिंग की, इंग्लिश की बहुत सारी क्लासेस ली, क्योंकि तब मैं कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी भी करने लगा था। और ट्वेल्थ तक आते आते मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में सिलेक्शन हो गया था। अब ध्यान से समझना, मेरी टीचिंग स्किल जो है वो करीबन करीबन 2011-12 तक हो गई थी, 7-8 साल की। ठीक है, 2004 से मैं इसको कर रहा था, तो 2004 से लेके मैंने 12 तक खूब टीचिंग की, लेकिन दूसरों के लिए। अब मेरे पास टीचिंग की स्किल थी, ये मुझे बहुत अच्छे से पता था। 2012 में लगभग मुझे एक फैसला लेना था, बहुत कम एज थी मेरी, बाईस तेईस साल की एज थी, और उस समय में मुझे फैसला लेना है कि क्या मुझे कोई गवर्नमेंट जॉब अब चाहिए फाइनली, क्योंकि उस समय मेरे पास सिंडिकेट बैंक में था। तो मेरे को यह फैसला लेना था कि अभी मेरे को जॉब करनी है कि नहीं करनी है।
एंट्री मारना है कि नहीं मारना है, या फिर मुझे कुछ और बड़ा करना है। तो मैंने सोचा कि 10, 15, 20, 25 हजार की नौकरी तो मुझे कभी भी मिल जाएगी, मैं कभी भी कर लूंगा। मेरे पास एक स्किल है, वो है टीचिंग स्किल, और मैं उसमें अपना जो करियर है उसको आजमाने की कोशिश करता हूं। और बहुत कम एज से ही ना मुझे motivational Speaker बनने का बड़ा वो था कि मुझे motivational Speaker बनना है, मुझे लोगों को मोटिवेट करना है, क्योंकि मैं एंथोनी रॉबिन्स जो है अमेरिका के बहुत बड़े motivational Speaker है, उनके काफी वीडियोस देखा करता था, तो उनसे मैं इन्फ्लुएंस था, मेरे को बड़े पसंद आते थे कि यार लोगों की लाइफ चेंज करते हैं, तो मेरे को वो बड़ा पसंद आता था। ठीक है, तो मेरे पास एक अपॉर्चुनिटी थी। अब देखो, अपॉर्चुनिटी ढूंढना बहुत जरूरी है। स्किल है लेकिन उस समय में उस स्किल की अपॉर्चुनिटी ही नहीं है तो कोई काम की नहीं है वो स्किल। ध्यान से समझना। जैसे मान लीजिए कि एक समय था जब आपने देखे होंगे आपके गांव या शहर में वो एक व्यक्ति आता था एक साइकिल लेकर, और वो लोगों के चाकू छुरियां तेज किया करता था। तो उसके पास स्किल क्या थी कि वो लोगों के चाकू छुरियां तेज करता है। अब उससे बहुत सारे लोग चाकू छुरियां तेज करवाते थे क्योंकि उस समय में यही माहौल चलता था और इसी प्रकार से चीजें होती थी, है ना। उसके पास एक स्किल थी, वो उससे पैसे कमाता था। लेकिन एक समय अब आया जब आपको कहीं वो चाकू छुरियां तेज कराने वाला व्यक्ति नहीं दिखता है। क्यों? उसके पास स्किल तो है लेकिन उस स्किल की अब अपॉर्चुनिटी खत्म हो चुकी है। तो आपको यह भी दिमाग लगाना पड़ेगा कि जब जिस स्किल को आपने लिया है उस समय में उसमें क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, यह बात आपको समझ में आना, आना चाहिए। और उस समय भी मुझे इस बात की समझ थी कि भैया कैसे आप अपॉर्चुनिटी का फायदा उठा सकते हैं, और अभी भी वो समझ है तो मैं आपको क्लैरिफाई भी करूंगा, क्लियर भी करूंगा कि कैसे। अब उस समय में मेरे पास टीचिंग की स्किल थी और मैं ट्वेल्थ क्लास में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में सेलेक्टेड भी हो गया था। तो मुझे पता था कि लोगों को यह बात पता है कि मेरे अंदर टीचिंग की स्किल है। अपॉर्चुनिटी क्या थी मेरे पास में कि मैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की जो है लोगों को तैयारी करा सकता था। तब तक कराता था लेकिन दूसरों के इंस्टीट्यूट में मैं पढ़ाता था। तब उसके बाद मैंने सोचा कि मैं खुद कर सकता हूं, जैसे मैं बैंक, रेलवे और एसएससी की टीचिंग क्लासेस लगा सकता हूं और बच्चों को बैंक, रेलवे, एसएससी में सिलेक्शन दिलवा सकता हूं। यह मेरे लिए अपॉर्चुनिटी होगी। देखिए, टीचिंग मेरा स्किल था, मुझे पढ़ाना बहुत अच्छे से आता था, मुझे ये बात पता था। अपॉर्चुनिटी क्या थी कि मैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम के जो टॉपिक्स होते हैं उनको बहुत अच्छे से पढ़ा सकता हूं, जैसे मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, है ना, इंग्लिश हो गया, जीके, जीएस, ये बहुत अच्छे से पढ़ा सकता हूं। मैंने उसी को टीचिंग करना शुरू कर दिया। अब लक्ष्य कैसे बनाते हैं उसके अंदर कि मान लीजिए मैंने मुझे पैसे कमाना है, तो मैं एक एग्जाम्पल लेके बता रहा हूं, मेरे आ, केस में कुछ और हुआ था लेकिन मैं एक एग्जाम्पल, एक रफ एग्जाम्पल लेके आपको यहां पर समझाने की कोशिश करता हूं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे मैंने अपने आप को कैसे ढाला था। देखिए, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की जो फीस स्ट्रक्चर है उसके अकॉर्डिंग मैंने अपना करोड़पति बनने का धीरे धीरे करके एक लक्ष्य बनाया। आपको भी ये लक्ष्य बना के दूंगा मैं कि आप कैसे कर सकते हैं, ध्यान से समझिएगा। मैंने उस समय में माना कि मेरी फीस जो है वो लगभग कॉम्पिटिशन की जो एग्जाम की फीस होती थी वो लगभग पांच हजार रुपए के करीब होती थी। पांच हजार रुपए में आप मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश बाकी सारा कोर्स कराते थे और बच्चों को बैंक, रेलवे, एसएससी की तैयारी कराते थे। ठीक है, अब मैंने सोचा कि यदि एक बैच में पचास बच्चे रहे और ऐसे मैंने दिन भर में दो बैच भी लगाए तो मैं महीने का पांच लाख रुपए आराम से कमा सकता हूं। ठीक है, ये एक मैंने प्लान बनाया। ठीक है, पांच लाख रुपए आराम से कमा सकता हूं कि पांच हजार रुपए फीस है, पचास बच्चे एक बैच में, ऐसे दो बैच भी क्रिएट कर लिए मैंने।
अब यदि 12 महीने मैंने ऐसे किया और 5 लाख रुपए मैंने हर महीने कमाए तो लगभग लगभग 60 लाख रुपए साल में कमा सकता हूं। यह मेरी प्लानिंग थी कि मैं इस प्रकार से अपनी लाइफ को अपने हाथ में मैनेज कर सकता हूं और मैं एक अच्छे स्किल्स के साथ एक अच्छा पैसा कमा सकता हूं। ठीक है, अब क्या हमेशा आप इस प्लान के तहत कमा पाएंगे? नहीं, जरूरी नहीं है कि आपने जो प्लान बनाया है एग्जीक्यूट ही हो जाए। कैसे? जैसे मान लीजिए कभी 50 बच्चे नहीं हुए एक बैच में, 25 ही बच्चे हुए, 30 बच्चे हुए, कभी 20 हो गए, तो कभी 50 भी हो गए और कभी 100 भी हो गए, ये ऊपर नीचे चलता रहेगा। लेकिन आपको एक प्रैक्टिकल प्लान बनाना पड़ेगा। अब ये प्रैक्टिकल प्लान था मेरे पास कि इतनी फीस होती है, इतने बच्चे हो सकते हैं, कम से कम इतने बैच में ले सकता हूं। ये एक प्रैक्टिकल प्लान है। अब इस बात को आपको समझना होगा कि यदि इस प्रकार से आप हमेशा के लिए अपने लिए प्लान बनाते हैं तो वो प्लान का एग्जीक्यूशन होता है और प्लान को एग्जीक्यूट करके ही आपको पता चलता है कि इसका रिजल्ट क्या निकला और क्या नहीं निकला। तो इस प्रकार से मैंने अपनी लाइफ में पहले जो है एक सीआर कमाने की कोशिश की। अब वो एक साल में नहीं हो पाया, उसको होने में कुछ साल लगे, लेकिन वो इसी प्लान के तहत मेरा पूरा हुआ। अब ध्यान से समझिएगा कि आपके प्लान की शुरुआत कैसे हो सकती है। आप कोई टीचिंग कर सकते हैं, कोई बिजनेस कर सकते हैं और उस टीचिंग या बिजनेस से धीरे धीरे करके ग्रोथ कर सकते हैं। कैसे? आपको ज्यादा बड़ा अमाउंट नहीं सोचना है, आप सिंपल सी चीज सोचिए कि मैं कोई भी धंधा शुरू करता हूं या कोई भी बिजनेस शुरू करता हूं, मैं एक टारगेट रखता हूं कि मैं लोगों से 500 रुपए लूंगा मेरी स्किल का। ठीक है, वो टीचिंग की स्किल हो सकती है, जैसे आप स्कूल कॉलेज में पढ़ाते हैं तो उनको बच्चों को कोचिंग क्लासेस दे सकते हैं, किसी भी प्रकार की स्किल हो सकती है। आप एक छोटा सा टारगेट बनाइए कि मैं बढ़िया बड़ा अमाउंट क्या नहीं सोच रहा हूं अभी, मैं सिर्फ 500 रुपए का सोच रहा हूं कि भैया 500 रुपए मैं एक बच्चे से लूंगा या एक व्यक्ति से लूंगा अपनी स्किल को दिखाने का। अब वो कोई भी स्किल हो सकती है, अब वो आपको सोचना है कि वो स्किल क्या है। फिर आप सोचिए कि कम से कम 50 लोग मेरे पास आए महीने के, नए 50 लोग आए जो मुझे 500 रुपए दे। तो यदि आपने 500 रुपए लिए किसी व्यक्ति से और 50 लोग आपके पास आ गए, इसका मतलब 25,000 रुपए महीना आपके पास आ गया। और फिर 25,000 में यदि आप 12 का गुणा करेंगे तो आपके पास मोटा माटी एक 3 लाख रुपए इकट्ठे हो सकते हैं एक साल के अंदर। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। देखो फिर से मैं उसी टॉपिक पर आ जाता हूं, उसी बात पर आ जाता हूं कि आपकी स्किल पर डिपेंड करेगा कि लोग आपको कितना पैसा देंगे। अब आपके हाथों में है कि इस स्किल को कितना ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं। क्या आप एक चौथी पांचवी को पढ़ाने वाले बच्चा बनना, टीचर बनना चाहते हैं? यदि उनको पढ़ाएंगे तो आपको इतना ही रुपया मिलेगा। यदि आप टेंथ इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाना शुरू कर देंगे तो शायद आपको हजार, बारह सौ, पंद्रह सौ रुपए मिल जाए, दो हजार रुपए मिल जाए। यदि आप आईआईटी की कोचिंग के लिए पढ़ाना चाहते हैं या फिर आप यूपीएससी की तैयारी करवाते हैं तो आपको हो सकता है लाखों करोड़ों रुपए मिल जाए उसके लिए। यह आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप किस प्रकार की स्किल्स को डेवलप करना चाहते हैं। अब मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि आपको सिर्फ टीचिंग की ही स्किल में आना है, आप किसी भी स्किल में आ सकते हैं, आप बिजनेस की स्किल में आ सकते हैं। आप ऐसा कोई प्रोडक्ट रखिए, अब भले ही आप एक चाय की शॉप खोल लीजिए, इसी को उल्टा कर दीजिए, आप कहिए कि भैया मैं पचास रुपए की चाय बेचूंगा और दिन भर में या महीने भर में पांच सौ लोगों को चाय बेचूंगा और पच्चीस हजार रुपए महीना ऐसा कमा लूंगा। आप किधर से भी गुणा हिसाब किताब लगा सकते हैं, इसकी एक एक्सेल शीट बना सकते हैं, इस प्रकार से सोच सकते हैं। लेकिन पहले आपको सीखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि आपके अंदर वो स्किल क्या है जिससे लोग आपको पैसा देंगे। तो या तो आप पांच सौ रुपए एक बच्चे से लेके पांच सौ पचास बच्चों से पैसे ले लीजिए, या अपने प्रोडक्ट की कीमत पचास रुपए रख के पांच सौ लोगों से वो चीज करवा लीजिए। वो आपको समझना है कि आपके बिजनेस का नेचर क्या है और उसमें कैसे होता है ये, ठीक है। अब इसी को आपको बढ़ाना है तो देखो पहले पचास, यहां पे पांच सौ और पचास हो गए, पच्चीस हजार कमा सकते हैं। यदि वही आपने इसको बढ़ा के पांच हजार और पचास बच्चे कर लिए तो ढाई लाख हो सकते हैं। इसी को यदि आप पचास हजार और पचास तक ले जा सकते हैं तो ये और धीरे धीरे बढ़ सकता है। ये पांच सौ हो सकता है, ये पांच हजार हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ये आपको सोचना है कि आप किस प्रकार से ग्रोथ करेंगे। जैसे फिर मैंने बाद में किया वो मैं आपको बताता हूं, वो बहुत ज्यादा कमाल का था क्योंकि मैं यहीं पर रुका नहीं। अब देखो कई बच्चों को लग रहा होगा कि मैं इसी पर रुक गया, मैंने कंपटीशन एग्जाम की जो तैयारी कराई, मैंने कुछ क्लासेस लगाई और सिर्फ मैंने यहां से पैसा कमाया और मैं रुक गया। नहीं, मुझे ये बात बहुत अच्छे से पता थी कि समय के साथ अपॉर्चुनिटीज बदलती है, मौके बदलते हैं, और यदि आप उन मौकों का फायदा नहीं उठाएंगे ना तो आप अपने जीवन में कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकते। जब मुझे लगा कि यार सही मौका है अभी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी छोड़ के और नई इंडस्ट्री ज्वाइन करने का, तो उस समय में मैंने क्या किया, एक जनवरी दो हज़ार अठारह को मैंने यूट्यूब ज्वाइन कर लिया। और उसको ज्वाइन करने के बाद क्या हुआ, इस कंपटीशन एग्जाम की टीचिंग को मैंने बंद किया और मैंने अपने लिए एक नया करियर ऑप्शन चुना। अब उसमें क्या हुआ कि how did I grow more, कि मैंने और ज्यादा ग्रोथ अपने जीवन में कैसे की, वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए उसके बाद मैंने यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टिकटॉक, ये सारी की सारी चीजें इस पे अकाउंट बनाया, इस पे अपने वीडियोस डाले और इस पे अपना जो मोटिवेशनल कंटेंट है वो डाला। और यहां पर मैंने क्या किया, इस नंबर को बढ़ाया। समझना मेरी बात को, यहां पर मैंने क्या किया, इस नंबर को धीरे धीरे करके बढ़ाया। अब ये नंबर बढ़े तो जब मैं फिजिकल क्लासेस लेता था ऑफलाइन वाली, तो वहां पर मेरे को सिटिंग अरेंजमेंट करना पड़ता था, आ, मेरे को प्लेस लेना पड़ता था, उसका रेंट देना पड़ता था, बहुत सारी दिक्कतें होती है जब आप ऑफलाइन क्लासेस लेते हैं। लेकिन जब मैंने ऑनलाइन क्लासेस लेना शुरू किया तो मुझे समझ में आया कि कुछ नहीं है, सिर्फ एक सेटअप लेना है अच्छा सा, और सारी की सारी चीजें आप दुनिया में कहीं भी बैठे हो वहां से आप ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हो। तो ये मेरे लिए सफलता का और मौका बना। अब उसके बाद क्या हुआ कि मैं जैसे वहां पर मान लो पचास बच्चे कर पाता था तो यहां पर दस हजार बच्चे कर पाता हूं, या वहां पर मैं सिर्फ मान लो पैसे ज्यादा लेता था, यहां पे कम पैसे लेके भी काम चल सकता है मेरा। तो यदि मान लीजिए मैंने दस हजार बच्चे इकट्ठा कर लिए और सबसे पांच पांच सौ रुपए भी लिए, तो मैं पांच लाख रुपए इसी प्रकार से महीने का कमा सकता हूं, जो मैं हर महीने की बात कर रहा हूं। अब आपको यही बात समझ में आना चाहिए कि किस प्रकार से कोई व्यक्ति अपनी लाइफ में ग्रो करता है। अब मैंने इस प्रकार से ग्रो किया है, आप भी कर सकते हैं, बहुत आसान है। और इस आसान चीज को और आसान बनाने के लिए आपको इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करना पड़ेगा कि आपको यह बात समझना होगा कि दस हजार घंटे का एक रूल होता है, ठीक है। दस हजार घंटे का रूल क्या कहता है कि यदि आप अपने जीवन में किसी स्किल को दस हजार घंटे देते हैं ना, तो आप उस स्किल में बहुत ही बड़े महारथी बन जाते हैं। दस हजार घंटे का क्या मतलब होता है उसको समझिएगा कि आप दस घंटा डेली देंगे किसी काम को, तीस दिनों तक आप काम करेंगे, 12 महीने और 3 साल तक काम करते हैं तो वो होते हैं 10,800 घंटे। तो यदि आप 3 साल तक किसी स्किल पर मेहनत करते हैं, वो कुछ भी हो सकती है, चाहे किसी सब्जेक्ट की टीचिंग हो सकती है, चाहे आप कोई इंस्ट्रूमेंट बजाना सीख सकते हैं, चाहे कोई आप गेम एथलीट, कुछ भी बिजनेस करना, कुछ भी सीखिए, लेकिन 10,000 घंटे के लगभग आपको किसी स्किल को देना पड़ता है उसमें महारती होने के लिए। अब आजकल कुछ स्किल्स ऐसे हो गए जिसके लिए आपको 10,000 घंटे भी देने की जरूरत नहीं है। मान लीजिए कि आप एक एडिटर बनना चाहते हैं और वो किसी भी चीज का एडिटर हो सकता है, साउंड एडिटर हो सकता है, वीडियो एडिटर हो सकता है, फोटो एडिटर हो सकते हैं, तो उसको उसके लिए आपको 3 साल देने की जरूरत नहीं है, वो 2-4 महीने में भी आप उसमें स्किलफुल हो सकते हैं। और ऐसे बहुत सारी नई चीजें आ गई हैं जिसमें आपको 10,000 घंटे भी नहीं लगेंगे, उससे पहले ही आप उन चीजों में स्किलफुल होकर और अच्छे पैसे कमाने लग सकते हैं। ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, 10,000 घंटे का रूल फॉलो करना होगा। क्या है ये मैंने आपको समझा दिया। और मेन चीज है भैया, improve your skill according to opportunity. ये बहुत बड़ी बात है जो आपको कोई नहीं सिखाएगा। अपॉर्चुनिटी के अकॉर्डिंग अपनी स्किल्स को इंप्रूव करना है। ऐसी स्किल्स को इंप्रूव करने से कोई मतलब नहीं है जिसका वर्तमान में कोई काम ही नहीं है। मान लीजिए या तो उसका भविष्य में काम है या भूतकाल में काम था, और यदि आप ऐसी स्किल्स को डेवलप करके भी बैठे हैं जिसके लिए लोग पैसे देने के लिए तैयार नहीं है, जैसे मैंने वो चाकू छुरी वाला एक एग्जांपल दिया कि एक भैया आते थे साइकिल पर, वो एक बड़ा सा पत्थर लगा के और चाकू छुरिया तेज करते थे। आज उस स्किल का कोई काम नहीं है, तो ऐसे स्किल्स को डेवलप करने से कोई सेंस नहीं है जिसके लिए लोग आपको पैसे देने के लिए तैयार ना हो, क्योंकि उससे आप कभी भी करोड़पति नहीं बन सकते। तो आई होप कि ये बात आपको समझ में आई होगी कि करोड़पति मैं कैसे बना, या पहला 1 करोड़ मैंने कैसे कमाया और आप लोग कैसे इस जर्नी को कंप्लीट कर सकते हैं। अब यदि आप भी ऐसी ही एक स्किल को सीखना चाहते हैं जो कि stock market की स्किल है, तो बहुत ही आसानी से हम लोग इसको सिखाते हैं। रक्षाबंधन का आखिरी ऑफर है, अब 1 तारीख आ गई है तो हमारी क्लासेस शुरू होने वाली है। यदि आप लोग भी इस स्किल को सीखना चाहते हैं, सिर्फ 3,999 रुपए इसकी फीस है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके इसको ले सकते हैं और क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि आपको मजेदार स्किल सीखने का मौका मिलेगा। और सिर्फ stock market नहीं सीखेंगे, हेल्थ के बारे में, मेडिटेशन के बारे में, माइंड मैनेजमेंट, इमोशनल इंटेलिजेंस, बहुत सारी चीजें हम इसमें सीखते हैं। तो आई होप कि आप इस क्लासेस को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाइए और ज्वाइन कीजिए। वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा, लाइक शेयर कमेंट सब कुछ करते रहिए। अगली क्लासेस में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।